नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं उससे आप पूर्व से ही चिरपरिचित हैं। पिछले कुछ दिनों से यह खबर जो है चर्चा का विषय रहा है कि आप बीबीसी न्यूज़ जानते होंगे। आप बीबीसी न्यूज़ पर क्या हुआ है कि आयकर विभाग ने सर्वे किया है उसके कार्यालय पर। दो कार्यालय जो उसका है, एक भारत में मुंबई स्थित और दूसरा दिल्ली स्थित, तो दोनों ही ऑफिस पर IT विभाग का सर्वे हुआ है। ध्यान रखना है, यहाँ मैं बार-बार आपको बोल रहा हूँ कि सर्वे हुआ है, रेड नहीं हुआ है। तो इसको भी हम जरा समझेंगे कि सर्वे और रेड में क्या अंतर होता है, ठीक है। उससे पहले आप समझ लीजिए कि आयकर विभाग कुछ पॉइंट्स जो है उसको आप देख लीजिए, क्योंकि देखिए यह जो मुद्दा है यह यूपीएससी का प्रश्न बन सकता है इस साल, और कहाँ से प्रश्न बन सकता है इस पर भी हम बात करेंगे। तो कुछ पॉइंट जो है उसको आप देख लीजिए कि आयकर विभाग द्वारा यह किया गया है। बीबीसी न्यूज़ के दो सेंटर पे, दो कार्यालय पे, एक जो है दिल्ली स्थित और दूसरा मुंबई स्थित परिसर में। और सबसे अहम बात जो आपको ध्यान देना है वह यह है कि सर्वे किया गया है, ध्यान देना है, रेड नहीं दिया गया है, सर्वे है। तो पूरी खबर जो है यही है। अब इस पे हम डिटेल से चर्चा कर लेते हैं कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने ऐसा क्यों किया है, इसकी वजह क्या रही है। देखिए बीबीसी पर क्या हुआ है कि पिछले कुछ दिनों तक कुछ IT विभाग के कर्मचारी अचानक से पहुंचते हैं। यहाँ ध्यान रखना है कि यह जो छानबीन हुआ है केवल वित्तीय विभाग का सर्वे हुआ है। ध्यान रखना है केवल क्या हुआ है, वित्तीय विभाग का, क्योंकि किसी भी इंस्टीट्यूट में बहुत सारे विभाग होते हैं, तो केवल वित्तीय विभाग का और क्या हुआ है, सर्वे यहाँ पर। अब इसका क्या तात्पर्य है ये समझ लीजिए। अब यहाँ जब वित्तीय विभाग का सर्वे करने के लिए वह टीम पहुंची है तो यहाँ जितने भी डेटा थे उसको खंगाला है, दस्तावेज को देखा गया है, जो कंप्यूटर के पासवर्ड तक हैं वो ले लिए गए हैं, ताकि वहाँ जो कुछ जांच के दौरान कुछ चीज़ें मिल सकी, जो वित्तीय गड़बड़ी की आशंका है आयकर विभाग को, उसकी कुछ जानकारी प्राप्त हो सके। विभाग के जितने भी कर्मचारी थे उनको बाहर तक निकाल दिया गया था, उनके फोन तक ले लिए गए थे। बीबीसी का इस पर कहना है कि हम जांच में पूरी सहयोग कर रहे हैं। तो यह तो पूरी एक तरह से खबर हो गया। अब हमारे लिए क्या जरूरी है यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से, उस डिबेट पर हम आगे और चलते हैं। उससे पहले बीबीसी का एक जानकारी आप ले लीजिए कि बीबीसी दरअसल है क्या। देखिए बीबीसी को ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन है। अब यह जो है यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके इंग्लैंड का यह राष्ट्रीय प्रसारण चैनल है। यहाँ ध्यान से समझ लेना है कि राष्ट्रीय प्रसारण चैनल है बीबीसी, किसका, तो यूनाइटेड किंगडम का। कैसे, जैसे कि मान लीजिए भारत का क्या है, भारत का डीडी न्यूज हो गया, आकाशवाणी हो गया, उसके बाद आप जैसे संसद टीवी आप जान रहे हैं, तो ये सब भारत के सरकार का राष्ट्रीय प्रसारण चैनल है। राष्ट्रीय प्रसारक कहने का मतलब यह होता है कि सरकार के काम काज को लोगों तक सही से पहुंचाए, यानी कि सरकार का वह क्या हो गया, पीआर करने का काम करती है। तो बीबीसी न्यूज भी जो है वहाँ के you, United kingdom की गवर्नमेंट है, उसके एक तरह समझ लीजिए पीआर करने का काम करती है। इसके अलावा जो बीबीसी है वह दुनिया भर में अपना नेटवर्क फैला रखी है। ये न्यूज़ चैनल काफ़ी पुराना है और इसने भारत, पाकिस्तान, चीन सहित दक्षिण एशिया के कई देशों में, पूरे अफ्रीका में भी इसके नेटवर्क हैं और ये बहुत बेहतरीन काम करने के लिए जानी जाती वाली न्यूज़ संस्था भी है। देखिए, इसका जो हेडक्वार्टर है यानी कि इसका जो मुख्यालय है वह लंदन के ब्रॉडकास्टिंग हाउस में है और वेस्टमिंस्टर में यह माना जाता है। और यह जो है काफ़ी पुराना राष्ट्रीय प्रसारक संस्था है, चैनल है, आप इसे लगातार देखते भी होंगे। अब जो फिर से हम लौटते हैं इस कारण पे, सर्वे पे, कि सर्वे जो हुआ है फिलहाल उसके कारण क्या है। देखिए, यहीं से हमारे लिए यूपीएससी का प्रश्न भी बनेगा। इन कारणों को सही से आप समझ लीजिए। आयकर विभाग का कहना है कि बीबीसी ने जानबूझ करके भारतीय कानूनों का गैर अनुपालन किया है, उसे नहीं माना है, नजरअंदाज करते हुए वित्तीय धोखाधड़ी का काम किया है। तो एक कारण तो आयकर विभाग का यह है। दूसरा है कि आयकर विभाग कह रही है अवैध रूप से मुनाफे का डाइवर्जन किया गया है। इस बात को समझ लेना है कि इसका क्या मतलब हुआ, यानी कि जो प्रॉफिट हुआ है बीबीसी को उसको डाइवर्जन किया गया, और डाइवर्जन क्या है, वह अवैध रूप से है। तो विभाग इस बात की जांच कर रही है कि यह जो डाइवर्जन हुआ है वह किस जगह पे हुआ है, किस विभाग को दिया गया है। यहाँ ध्यान रखना है कि यह जो सर्वे हुआ है इससे पूर्व भी बीबीसी को आयकर विभाग कई बार नोटिस दे चुकी थी, पहले से ही नोटिस कई बार दिया गया है, ठीक है, लेकिन उस नोटिस का सही से जवाब बीबीसी ने नहीं दिया था संतुष्टदायक। और फिर ऐसा काम विभाग ने देखा कि वो डाइवर्जन जारी रखी हुई है फंड का। उसके बाद यह जो है इसके कार्यालय पर आयकर विभाग ने आ, सर्वे का काम किया। इसके बाद तीसरी जो आरोप इस पे है, यह कह रहा है कि कर लाभ सहित अनधिकृत लाभों के लिए कीमतों में हेराफेरी की गई है, यानी कि टैक्स में बचत हो सके इसके लिए कुछ अवैध तरीके अपनाए गए हैं बीबीसी के द्वारा। और कीमत जो है, जो कि जो प्रोडक्ट है या सर्विस लिया गया है बीबीसी के द्वारा, उसके प्राइसिंग में हेराफेरी कर दिया गया है ताकि वह टैक्स में कम दिख सके। तो यह एक आरोप है। और चौथा जो बहुत इंपॉर्टेंट आरोप है, इसको समझ लीजिए, ट्रांसफर प्राइसिंग नियम का उल्लंघन किया गया है। अगर यूपीएससी इस टॉपिक से आयकर विभाग से कोई भी प्रश्न लाती है प्रीलिम्स में, तो इस पॉइंट को जरूर शामिल करेगी, इसकी संभावना सबसे अधिक है। तो इसको समझ लीजिए ट्रांसफर प्राइसिंग नियम क्या होता है, क्योंकि पूरा मामला जो है यहीं पर अटका हुआ है और विभाग इसी बात पर जोर दे रही है। अब इस नियम को समझ लीजिए कि ट्रांसफर प्राइसिंग रूल्स होते क्या है। देखिए, कोई एक कंपनी है, मान लीजिए कोई एक कंपनी है, बीबीसी ही है, ठीक है, मान लेते हैं बीबीसी है, इसका कोई एक विभाग है, विभाग ए, ठीक है, कई विभाग होते हैं। तो बीबीसी का विभाग ए ने क्या किया, अपनी जरूरी के कुछ चीजों को, जो वस्तु या सेवा होता है, उसको परचेज किया विभाग बी से, ठीक है। अब यहां पर क्या ले रही है, वस्तु या सेवा का क्रय विक्रय किया गया है, लेन देन किया गया है। अब यह पूरा जो लेन देन हुआ है इसमें कोई नगद नहीं है, ठीक है, इसमें नगद राशि का इस्तेमाल नहीं किया गया है। और क्या कर लिया गया है कि जो खाता है, जो बही खाता होता है, उसमें सिर्फ इसको दर्ज कर लिया गया है। ध्यान देना है। तो जब लेन देन नहीं हुआ है, लेन देन को सही तरीके से नहीं दिखाया गया है, खरीद बिक्री के लेन देन को सिर्फ खाता में दर्ज कर लिया गया है अकाउंट में, तो यहां से संभावना बन जाती है वित्तीय धोखाधड़ी की, क्योंकि फिर रिकॉर्ड जो है आयकर विभाग के पास सही से नहीं पहुंच पाएगा। ठीक है, इस जो ये जो नियम है ट्रांसफर प्राइसिंग नियम, इस पर काफी विवाद भी रहा है। सरकार ने इसे बाद में संशोधित करके इसमें डाला था, इस पर हम आगे बात कर लेंगे, ये नियम बनाया गया था। तो ये चीजें चार पांच कारण हैं। एक कारण यह भी है, विपक्षी पार्टियों के द्वारा कहा जा रहा है कि सरकार जो है राजनीतिक रंजिश के वजह से ऐसा कर रही है। आपको ध्यान होगा तो बीबीसी ने कुछ ही दिन पहले अभी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पर एक डॉक्यूमेंट्री जारी किया था जिसे सरकार द्वारा बैन कर दिया गया था। तो एक राजनीतिक कारण बताया जा रहा है विपक्षी पार्टियों के जरिए कि पार्टी जो है, जो अभी केंद्र की सरकार है, वो राजनीतिक रंजिश की वजह से ऐसा कर रही है। लेकिन आयकर विभाग जो है पूरी तरह से फैक्ट पे चल रही है, हमें राजनीतिक कारणों में नहीं जाना है। हमारे जो यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें वहां रहना है। तो आयकर विभाग का जो ये दो तीन रूल है, खास करके ये जो देख लीजिए मुनाफे का डाइवर्जन और ट्रांसफर प्राइसिंग रूल्स, इसको आप सही से समझ लीजिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि विभाग ने किस नियम के तहत ऐसा किया है, किस कानून के तहत IT विभाग को यह शक्ति मिली है कि वह सर्वे कर सकती है। जरा इसे समझ लेते हैं। देखिए, यह सर्वेक्षण जो है IT अधिनियम 1961 के द्वारा किया गया है। इससे अधिकार मिलता है आयकर विभाग को सर्वेक्षण करने का। और इसमें एक सेक्शन है धारा 133 है, इसे आप नोट कर लीजिए क्योंकि यह आपके लिए बहुत जरूरी है। तो यह जो सेक्शन 133 ए है, इसमें ही इसकी बात की गई है। 133 ए क्या है, जरा इस पर बात कर लेते हैं। यह IT विभाग को गुप्त जानकारी एकत्रित करने के लिए सर्वे करने का अधिकार देती है। गुप्त जानकारी क्या हुआ, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था आपको कि ट्रांसफर प्राइसिंग नियम जो है, तो यहाँ जो है नकदी का कोई हिसाब किताब नहीं है, बस दर्ज कर लिया गया है एक विभाग से दूसरे विभाग तक जब वस्तु और सेवा की क्रय विक्रय की गई है। तो यह जो हो गया सरकार के लिए, जो आयकर विभाग है उसके लिए गुप्त जानकारी हो गई, तो उसको यह अधिकार मिल जाता है आयकर विभाग को कि वह जाकर के जानकारी इकट्ठा करे कि क्या वह संस्था छुपाना चाह रही है विभाग से, कहाँ वित्तीय धोखाधड़ी हुआ है। तो इसके तहत ही सर्वेक्षण का काम किया गया है। दूसरा, 1964 में किए गए एक संशोधन के माध्यम से सर्वेक्षण के प्रावधान को अधिनियम में शामिल किया गया था, उससे पूर्व यह नहीं था इसमें शामिल। ठीक है, अब जो अधिकृत अधिकारी वहां पहुंचते हैं सर्वेक्षण के लिए, उनके क्या अधिकार हैं, किन अधिकारों के तहत वो वहां पर काम कर सकते हैं, सर्वे का काम कर सकते हैं। मान लीजिए जैसे अभी बीबीसी के दफ्तर में आयकर विभाग के कर्मचारी पहुंचे, अधिकारी पहुंचे, तो कैसे कैसे उन्होंने काम किया, कैसे उनको ये शक्ति मिली कि वह इस तरह से जांच कर सकते हैं, सर्वे कर सकते हैं और क्या क्या शक्ति है। तो देखिए, किसी भी व्यवसाय, कोई भी बिजनेस है, को, कोई भी किसी भी कंपनी का ऑफिस है वहाँ, या फिर धर्मार्थ गतिविधि यानी कि चैरिटेबल एक्टिविटी जो होता है, उन सभी जगह पर इसके अधिकारी जो है, अगर उनको सर्वे करना है किसी चीज़ों से जुड़ी, उनको शंका है कि वित्तीय गड़बड़ी हो रही है, नोटिस उन्होंने दिया है और उसका संतुष्टदायक जवाब नहीं आया है, तो उन अधिकारी को यह राइट मिलता है इस कानून से कि वहां पर वो प्रवेश कर सकते हैं उस संस्था में, उनको रोका नहीं जा सकता है और वहां पर वो जांच पड़ताल, वो गुप्त जानकारी जो भी है उसे जानकारी को इकट्ठा करने का काम कर सकते हैं। वो वहां जाकर के खाते की जानकारी ले सकते हैं, जितना भी बही खाता है अकाउंट के डिटेल्स उससे ले सकते हैं, जितने भी दस्तावेज हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, उसकी जानकारी मांग सकते हैं, नकदी कितना है कैश में, स्टॉक क्या है उस संस्था के पास, और भी जो अन्य मूल्यवान वस्तु हो सकते हैं, सभी को वेरिफिकेशन करने का उनको अधिकार मिल जाता है। और यह जो प्राधिकरण है, सर्वेक्षण के दौरान किसी नकदी, स्टॉक या अन्य कि, किसी सामान की लिस्ट बनाने का अधिकार भी उनको देता है। मान लीजिए गए, पहले तो इन्होंने सत्यापित किया, ठीक है, अब इन्हें लग रहा है कि यहाँ तो ठीक है, लेकिन हो सकता है इस पे हमें और जांच करने की जरूरत है, तो ये क्या करेंगे, एक लिस्ट बना लेंगे। इन्होंने आयकर विभाग के जो अधिकारी हैं वो एक पूरी तरह से लिस्ट बना लेंगे सामानों को, ताकि यह जो है तय रहे कि आपने जो जो चीज़ हमें बताया है हमने लिस्ट में शामिल कर लिया है, उन उन चीज़ों की जांच की जाएगी, खरीद बिक्री कहाँ से हुआ, सभी जो कैश लिए गए हैं या फिर ऑनलाइन पेमेंट हुआ, उन सब का वेरिफिकेशन बाद में विभाग के अधिकारी आराम से कर सकें, इसके लिए ऐसा किया जाता है। दूसरी बात, ये किसी का भी बयान दर्ज कर सकते हैं। मान लीजिए अगर बीबीसी गए हैं तो बीबीसी के किसी भी कर्मचारी से पूछताछ कर सकते हैं, वह कर्मचारी जो है बयान दर्ज करने से मना नहीं कर सकती। अभी आप सुने होंगे, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि जो कर्मचारी हैं उनका मोबाइल फ़ोन भी इन्होंने जब्त कर लिया था। मोबाइल फ़ोन जब्त करके और सभी कर्मचारी को बाहर कर दिया था ऑफिस से। साथ ही जितने भी डेटा था उसको सही से खंगालने के लिए इन्होंने कंप्यूटर के पासवर्ड भी ले लिए थे। तो इस अधिनियम के तहत इनके पास ये सभी अधिकार आ जाता है। और दस्तावेजों पर ये पहचान चिन्ह भी लगा सकते हैं, कोई निशान लगाते हैं ये, ठीक है, उनके कामकाज का एक जो है ये तरीका होता है। और इन दस्तावेजों का यदि इनको कॉपी लेना है बाद में वेरिफिकेशन के लिए, तो ये इसके कॉपी भी ले जा सकते हैं अपने साथ, यह संस्था उन्हें नहीं रोक सकती है, इनके पास ऐसा अधिकार होता है। अब जैसा कि मैंने पहले ही आपको बताया था कि यह जो है सर्वे हुआ है। अब कई जगह सुन रहे होंगे रेड हो गया, रेड नहीं हुआ, यह सर्वे हुआ है। और सर्वे भी हुआ है तो केवल क्या हुआ है, वित्तीय धोखाधड़ी की जांच की गई है। जो उसका बीबीसी का वित्तीय विभाग है सिर्फ वहीं पे जांच पड़ताल किया गया है और कहीं पर कोई काम से संबंधित वहां पर जांच नहीं की गई है। तो यह सर्वे हुआ है। लेकिन एक चीज पॉपुलर होता है सर्च करना या रेड करना, ठीक है। तो अब इस दोनों चीजों में क्या डिफरेंस है? आप कभी-कभी सुनते होंगे कि जो आयकर विभाग है कहीं पर किसी नेता के यहाँ जाकर के या किसी अधिकारी के यहाँ किसी विभाग पर रेड की है, ठीक है। फिल्मों में भी ऐसा सुनते होंगे। और बीबीसी का जब अभी मामला आया आपने सुना कि वहां जाके सर्वे किया है। तो क्या डिफरेंस है जरा देख लीजिए। देखिए, जांच यानी सर्च की जो बात की जाती है आमतौर पे आप सुनते होंगे रेड किया गया यानी कि छापा दिया गया। तो जांच को इस अधिनियम IT act जो है इसके तहत सेक्शन 132 के तहत इसे परिभाषित किया गया है। और जांच किसी भी दिन हो सकता है, किसी भी दिन हो सकता है कहने का मतलब है यानी कि रेड संडे के दिन भी रेड हो सकता है, ठीक है। आप उसके लिए मना नहीं कर सकते हैं कि नहीं आज तो संडे है, आज ऑफिस बंद है तो आप आज रेड नहीं कर सकते, ऐसा आप आयकर विभाग के अधिकारी से नहीं कर सकते। उनकी मर्जी है, वह सुबह शाम जब भी चाहें आपके यहाँ रेड कर सकते हैं। और रेड कर, एक बार रेड कर दिया इन अधिकारियों ने तो जब तक पूरी जांच ये हो ना जाए, ये संतुष्ट पूरी तरीके से ना हो जाए, तब तक पूरी प्रक्रिया जारी रहती है रेड की, ठीक है। अब यहाँ समझ लीजिए सर्वे के, के संबंध में क्या है। सर्वे जो होता है केवल व्यावसायिक दिनों में ही हो सकता है, यानी कि कामकाज का जो दिन होता है उसी दिन में सर्वे किया जा सकता है। यानी कि ये मान लीजिए संडे का दिन होगा तो संडे के दिन काम नहीं हो पाएगा। और दूसरा, काम के घंटों के दौरान ही ये सर्वे होता है। काम के घंटे के दौरान मान लीजिए एक स्टैंडर्ड टाइमिंग है कि नाइन टू फाइव ऑफिस का टाइमिंग है, तो नाइन टू फाइव में जाकर के सर्वे वहां के अधिकारी कर पाएंगे, ठीक है। और दूसरा जो व्यावसायिक दिन मैंने बताया, इसको ध्यान रखना है कि जो भी मान लीजिए कि मंडे टू सैटरडे अगर व्यावसायिक दिन उस संस्था का है तो उसी दौरान जाकर के वो कर सकते हैं वहां पर सर्वे। ये सभी जानकारी जो है विभाग के अधिकारी पूर्व से ही अपने पास रख लेते हैं ताकि वहां कोई दिक्कत ना हो जाए। तो ये पूरा मसला था, इस पर अभी और काम चल रहा है। विभाग जो है आयकर विभाग, इसका बयान अभी बहुत सही से आया नहीं है, आना बाकी है। विभाग और क्या इस पर कामकाज करेगी, किस तरह से जांच आगे बढ़ेगा, इस सब पर नजर बनाए रखिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ। धन्यवाद।